तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to my channel. दोस्तों, मेरा 50 Day Trading Challenge चल रहा है, जिसमें आज है फोर्टी सेकेंड डे और मैंने आज कहाँ पर ट्रेड लिया, किस सेटअप पर ट्रेड लिया और क्या मेरे को प्रॉफिट एंड लॉस हुआ, मैं सब आपको इस वीडियो में बनाऊँ बताऊंगा, बने रहिए। और मेरा 50 Day Trading Challenge चल रहा है, तो पुरानी वीडियोज़ को भी आप देख सकते हैं। तो आज की वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो मैंने आज ट्रेड लिया वो बैंक निफ्टी में लिया। वो क्यों लिया वो मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि मैंने इसमें पहले जो ट्रेड लिया था वो मेरा ट्रैफिक लाइट सेटअप पे लिया है। इस ट्रैफिक लाइट सेटअप पे मैं लगातार आठ दस दिन से मैं वीडियो बना रहा हूँ और मैं इस सेटअप पर ट्रेड ले रहा हूँ। इस सेटअप की आप और वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरी पुरानी वीडियोज़ को देख सकते हैं। दोस्तों, इसमें क्या होता है कि जब भी आप मार्केट ओपन होता है तो एक मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर मार्केट की पहली कैंडल को इग्नोर करने के बाद हमें अगर रेड कैंडल और ग्रीन कैंडल का यहाँ पर फॉलोअप मिलता है तो उसका हाई एंड लो मार्क कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर मेरे को एक रेड कैंडल बनी थी, उसके बाद एक ग्रीन कैंडल बनी, तो मैंने दोनों का हाई एंड लो मार्क कर दिया। तो जहाँ को भी तोड़ा, नीचे को तोड़ा इसने, तो मैंने नीचे को ही इसका एक ट्रेड बनाया था पुट साइड में, बैंक निफ्टी का बावन एक सौ का। ये प्राइस का चार्ट है, ये इंडेक्स का चार्ट है, ठीक है। तो मैंने ये ट्रेड इनिशिएट किया था, मगर क्या हुआ, मार्केट नीचे तो गया लेकिन एकदम से मार्केट यहाँ से फिर रिवर्स हो गया, यहाँ से रिवर्स हो गया और मेरा एसएल हिट हुआ। तो पहला ट्रेड मेरा ऑर्डर बुक में बैंक निफ्टी का मैंने आज फोर वन फोर चार सौ चौदह का लिया था, थ्री नाइन्टी फाइव का मैंने इसमें एसएल दे दिया, मतलब ट्रिगर हो गया था थ्री नाइन्टी फाइव पे। तो मेरा यहाँ पर बीस पॉइंट का लगभग एसएल था, ठीक है। उसके बाद जो मैंने ट्रेड लिए वो मैंने आज मिड कैप में लिए पाँच मिनट टाइम फ्रेम पे। अब मिड कैप में क्या था, पहले पाँच मिनट की एक डार्क रेड कैंडल बनी थी, उसके बाद मार्केट ऊपर गया। ऊपर जाने के बाद जैसे ही इसने इसका लो ब्रेक किया, ठीक है, यहाँ पर price action फॉलो करते हुए गया था आज मार्केट, ठीक है। मार्केट डाउन आया, डाउन आने के बाद नाइन एम पे सपोर्ट लिया एंड ब्रेक। तो ये काफ़ी अच्छा price action इसने आज बनाया था, ठीक है। price action के साथ साथ ही मार्केट जा रहा था। तो मैंने यहाँ पर एक ट्रेड इनिशिएट किया था, ऑर्डर बुक में देख सकते हैं आप, दस बज के चार मिनट पे मैंने पुट साइड इनिशिएट किया था साठ रुपये पे, ठीक है। और मैंने यहाँ पर इनिशिएट किया था साठ रुपये पे और मैंने, लेकिन ये बहुत जल्दी मैंने एग्जिट कर दिया, सिक्सटी एट पे ही मैंने यहाँ पर एग्जिट कर दिया था। उसके बाद भी मार्केट यहाँ पर आज डाउन ट्रेंड में था, तो डाउन पूरा गया नीचे तक, ये गया था लगभग वन सिक्सटी एट तक, यानी कि हंड्रेड पॉइंट का मेरे को और यहाँ पर मूव मिल सकता था, बट मैंने आज भी इसे मिस कर दिया। क्यों मिस किया? क्योंकि मेरा लास्ट डे मिड कैप में कोई ऐसा एनालिसिस नहीं थी कि मिड कैप कहाँ तक जा सकता है। तो मिड कैप price action को मैंने फॉलो किया था, उसमें मेरे को छोटा सा प्रॉफिट हुआ। उसके बाद आप देख सकते हैं फिर मैंने ट्रेड किया, ओवर ट्रेड हो गया क्योंकि मैं जल्दी एग्जिट कर दिया था। तो फिर से मैंने यहाँ पर ट्रेड लेने की कोशिश की, बट यहाँ से मार्केट फिर से रिवर्स हो गया और मेरा एसएल हिट हुआ। तो कुल मिला के आज मेरे यहाँ पर ठीक है, दो एस एल हिट हुए और एक में मेरे को छोटा सा टारगेट मिला। मैंने उसमें बेसिकली टारगेट यहाँ पर सेट नहीं किया था कि कितना टारगेट होना चाहिए। तो कुल मिला के मेरे को आज मिड कैप और बैंक निफ्टी मिला के आठ पॉइंट का नुकसान हुआ। और अगर आप इसे प्राइस में बोलेंगे तो मेरे को पोजीशंस में देख सकते हैं। अगर आप रुपीज़ में देखेंगे तो मेरे को आज नौ सौ रुपये का लॉस हुआ। कुछ दिन से लगातार Loosing Streak ही चल रही है मेरी, ठीक है। कोई बात नहीं, ये दिन भी हट जाएंगे और अच्छे दिन भी आएंगे, बस हमें अपने सेटअप को फॉलो करना है, ठीक है दोस्तों। तो बने रहिए वीडियो पे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, कुछ भी सीखने को मिला हो या कोई आप अच्छी सी strategy जानते हो तो शेयर करें, या मैं जो सीख रहा हूँ वो मैं आपको भी सिखाऊंगा, साथ ही साथ एक अच्छा ट्रेडर बन के दिखाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो पे बने रहने के लिए thank you, और वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो दोस्तों। 50 Day Trading Challenge चल रहा है मेरा। Thank you.